इस स्किन कंडीशन को psoriasis कहते हैं और नहीं, ये बिल्कुल भी कोई इन्फेक्शन नहीं है जो हाथ लगाने से स्प्रेड होगा। लेकिन इस वीडियो में जो ये लड़की कर रही है वो बहुत ही ज्यादा गलत है। यूजुअली ये बॉडी की टेंडेंसीज होती हैं जो जेनेटिकली डिटरमाइन करती हैं। तो psoriasis में बेसिकली उस पर्टिकुलर एरिया में स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाती है और इस वजह से वाटर कंजर्वेशन के लिए वो और ज़्यादा स्किन बनाती है। लेकिन ये स्किन एक दूसरे को अधर ना होने की वजह से ये और ज़्यादा ड्राई होके फ्लेक बन जाती है और इस फ्लेक की ही वजह से कई सारे लोग इसे स्क्रैच करने लगते हैं। लेकिन इस स्क्रैचिंग की वजह से ही psoriasis के लीजन और ज़्यादा बड़े हो जाते हैं साइज में। तो psoriasis के केसेस में आपको कुछ चीज़ें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़, ये किसी भी तरीके की इन्फेक्शन नहीं है जो हाथ लगाने से स्प्रेड होगी। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे पर्टिकुलरली इन एरियाज़ में आपको मॉइस्चराइज बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली करना है इसे मेंटेन रखने के लिए। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, psoriasis जड़ से जाना थोड़ा मुश्किल होता है, इसीलिए आपको जो ट्रीटमेंट है थोड़े लंबे समय तक कंटिन्यू करना ज़रूरी हो सकता है। चौथी इंपॉर्टेंट चीज़, आपको किसी भी तरीके के अगर ज़ख्म होता है या फिर किसी भी एरियाज़ में आप कंटिन्यूसली स्क्रैचिंग करते हैं तो वहाँ पर psoriasis के लीजन डेवलप हो सकते हैं। तो आपको ऐसे किसी भी लीजन को इमीडिएटली मॉइस्चराइज करके उसे हैंडल कर लेना है। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, डर्मेटोलॉजिस्ट कंसल्टेशन करके उनका सही मैनेजमेंट ज़रूर शुरू करना चाहिए।